तो जय हिंद, एक बार फिर आप सभी नौजवान और यंग एनर्जी की युवा शक्ति का वेलकम है। और हम जानते हैं कि इस विकट परिस्थिति में भी आप ट्वेल्थ बोर्ड का तैयारी कर रहे होंगे, कंपटीशन का तैयारी कर रहे हैं, देख रहे हैं कि बाहर भीतर सब कुछ वातावरण एडवर्स कंडीशन में भी आप अपने आप को मैनेज कर रहे होंगे और तैयारी को कंटिन्यू कर रहे होंगे, ये विश्वास है। तो चलिए आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं d-block के Oxidation state का। तो पहले नॉर्मल बातें कर ले, देन इस टॉपिक का अब नॉर्मल बातें भी करेंगे। तो आप जैसे हमने सुविधाजनक कुछ लिख दिया है या बुक में आप लिखा हुआ देख सकते हैं, थ्री डी सीरीज, ये first transition series, second transition से थ्री डी सीरीज जिसको फर्स्ट transition सीरीज कहते हैं, फोर डी सीरीज को second and so on, five D को three D series transition series कहते हैं। तो इसमें Oxidation state में क्या पिकुलियर बातें हैं, ये क्या है, इसका नाम ही d-block का है ट्रांजिशन एलिमेंट। जैसा आप जानते हैं नॉर्मल और रिप्रेजेंटेटिव एस और पी से इसका कुछ वैरी करता है। तो पहला वैरी क्या करता है कि एस पी ब्लॉक में दो Oxidation state होता है, वो क्या, outer most electron take part in bond formation, तो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन के बराबर ही उसका Oxidation state होता है। तो d-block में यानी ट्रांजिशन एलिमेंट में, और d-block का ट्रांजिशन में थोड़ा सा अंतर क्या है, those d block element which have incomplete d orbitals that is called transition metal, और जिसका d subshell कंप्लीट है, जैसे फर्स्ट में क्या Z N C D H G, उसको जीरो ट्रांजिशन भी कहा जाता है बिकॉज उसका प्रॉपर्टी नॉर्मल d-block के एलिमेंट से डिफरेंट होगा क्योंकि उसका d subshell कंप्लीट होता है, ये आप जानते हैं। तो अब चलिए Oxidation state में ये बातें हैं कि एस और पी ब्लॉक में क्या बोले कि outer most electron take part in bond formation, लेकिन इसमें क्या होता है कि आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन और इनर, यदि आउटर मोस्ट को आप ns बोलते हैं, आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन में एस subshell के इलेक्ट्रॉन को ns बोलते हैं, तो second outer most that is called penultimate shell के d n minus one d, यानी आउटर मोस्ट फोर एस है तो डी कौन थ्री डी, आउटर मोस्ट यानी फाइव एस है तो डी कौन फोर डी, उसका भी इलेक्ट्रॉन बॉन्ड फॉर्मेशन में भाग लेता है, क्योंकि कहा जाता है कि उसके बीच में एनर्जी का गैप बहुत कम है। हम्म, यानी बड़े भाई जब चला जाता है लड़ाई में, यानी फोर एस यदि भाग लेता है तो थ्री डी वाला भी कहता है भैया हम भी चले क्या, क्यों, क्योंकि एनर्जी गैप कम है, है ना। बस चलो तुम भी यदि मैदान में जाएगा तो हम भी मैदान में जाके, जबकि और सब में क्या होता है एनर्जी गैप ज़्यादा होता है, आउटर मोस्ट भाग लेता है तो पीछे वाला कहता है नहीं हम भाग नहीं देंगे भाई, हम्म, का है हमको भैया ज़्यादा एनर्जी दीजिएगा, हमको ज़्यादा खींचेगा, तो उसके कारण से तो एक ये बातें हैं। तो कुछ सिंपल बातें आप यहाँ ये देखिए कि आप किसी भी transition सीरीज में जाएंगे तो पहले द फर्स्ट फाइव एलिमेंट का जनरली, या ऐसे कह सकते हैं शुरू से मिडिल में जाएंगे तो उसका, उम, Oxidation state कैसे वैरी करेगा, यानी Higher Oxidation state, अ, का जो संख्या है वो बढ़ता है। कैसे बढ़ता है? जैसे देखिए स्कैंडियम से आप एम एन तक आते हैं तो lower oxidation is equal to number of electron in ns subshell and higher oxidation is equal to the sum of the electron present in ns and n minus one d. जैसे इसमें four S and three D, इसमें फाइव एस एंड फोर डी। ये शुरू के पाँच छः, इसमें छः है, देखिए यहाँ देखिए छः, ये कह सकते हैं शुरू से मिडिल में तक। Lower oxidation state is equal to number of electron in ns subshell और higher oxidation is equal to number of electron ns और एन माइनस वन दोनों को जोड़ दीजिए। ये फार्मूला कहाँ तक काम करेगा? मिडिल तक। मिडिल में मेनली फाइव, शुरू से फाइव में, लेकिन रेस्ट फाइव का इससे जो Oxidation state शो करने की जो टेंडेंसी है वो ये electronic configuration पर डिपेंड नहीं करता। क्यों नहीं करता इस पर भी बात करेंगे, लेकिन नहीं करता पहले क्यों नहीं करता है वो बाद में, पहले करता क्या क्या है वो देख लीजिए। जो आप जानते हैं करता क्या है वो जानते हैं, न करने वाले पर ही ज़्यादा डिस्कशन हम लोग को करना है। तो चलिए देख ले। पहला तो ये बात हो गया, जैसे स्कैंडियम में देखिए lower oxidation number of electron present in four S subshell यानी टू, हायर कितना हो गया थ्री। तो इसमें स्कैंडियम में देखिए एक बात है कि कोई कोई बुक कहता है कि स्कैंडियम प्लस टू भी शो करता है, मान लीजिए, लेकिन मेनली देख लीजिए कि Last Element जैसे हमने कहा G D C D Z N C D और एच जी, वो d-block के एलिमेंट है, लेकिन transition एलिमेंट उसको नहीं कह सकते हैं, उसको झूठा transition, pseudo transition एलिमेंट कहते हैं, क्योंकि last element of each transition series उसका Oxidation state variable नहीं होता है, केवल सबका होता है, लास्ट वाले का नहीं होता, जैसे जेड एन का नहीं होता है। आप स्कैंडियम की बात कहें कि सर स्कैंडियम का भी नहीं होता, लेकिन कहेगा कि नहीं प्लस टू भी शो कर लेता है, लेकिन वो बिल्कुल अनस्टेबल होता है। तो चलिए आप स्कैंडियम का प्लस थ्री हो गया, देन टिटेनियम में देखिए प्लस फोर, प्लस फाइव, यहाँ क्रोमियम का प्लस सिक्स, एम एन का प्लस सेवन। तो ये जबकि एम एन के बाद से देखिए ये Oxidation state पर वैरी नहीं करेगा। मेरे कहने का मतलब क्या है कि यहाँ देखिए इसमें अब फोर एस टू, देखिए फोर एस टू है, टू है, और थ्री डी में देखिए यहाँ एक दो तीन चार, ये एक इलेक्ट्रॉन है। तो lower oxidation it is equal to four S electron के बराबर, और हायर किसके, दोनों को जोड़ लीजिए तो तीन, तीन हो गया। स्कैंडियम एक एक्सेप्शन मान के चल सकते हैं क्योंकि प्लस टू कोई कोई बुक लिख देता है कि शो करता है लेकिन अनस्टेबल होता है, लेकिन चलिए भैया इसको हटाइए। चलिए तो टिटेनियम में लोअर Oxidation state कितना टू के, और हायर कितना, देखिए थ्री डी में टू है। तो कैसे शो करता है, कैसे करता है, ये दोनों निकल गया, रेस्ट पीछे पीछे एक ये भी निकल जाए तो प्लस थ्री शो करेगा। ये दोनों के साथ ये दो फोर एस का और दो डी का तो प्लस फोर शो करेगा। हम्म।
वैनेडियम में ऐसे ही कितना हो गया, four S two three D three हो गया, तो लोअर कितना हो गया प्लस टू, उसके बाद प्लस टू के साथ एक और निकल जाए तो प्लस थ्री, प्लस टू के साथ एक और निकल जाए तो प्लस फोर, इसके साथ और निकल जाए पूरा के पूरा निकल जाए तो प्लस फाइव। वैसे ही इस इस क्रोमियम में, क्रोमियम में आप जानते हैं थ्री डी फाइव होता है और फोर एस वन होता है, तो ये क्रोमियम देखिए, क्रोमियम और कॉपर ये प्लस वन शो करेगा। तो थ्री डी subshell का, थ्री डी सीरीज का, फर्स्ट transition series का most common oxidation state plus two है, ठीक है। लेकिन एक क्रोमियम में प्लस वन शो करता है और कॉपर में एक एक्स्ट्रा क्रोमियम और कॉपर प्लस वन भी शो करता है। तो क्रोमियम में क्या लोअर ऑक्सीडेशन प्लस वन और हाइयर क्या हो जाएगा प्लस सिक्स, क्यों फोर एस वन और थ्री डी फाइव दोनों जोड़ लीजिए तो सिक्स हो गया, और उसके साथ साथ एक एक इलेक्ट्रॉन जाएगा तो ऐसे ही मैग्नीज में फोर एस टू और थ्री डी फाइव तो लोअर प्लस टू और हाइयर क्या होगा सब निकल जाए, यानी four S two three D five सब निकल जाए तो प्लस सेवन हो गया। लेकिन यहाँ से ऐसा नहीं है, थ्री डी सीरीज में फोर डी सीरीज में आएंगे तो उसमें भी यहाँ तक रूथेनियम तक जाएगा, then electronic configuration पर नहीं है। लेंथेन फाइव डी सीरीज या थ्री डी सीरीज में जाइएगा तो यहाँ भी आपको आर ई तक आएगा, देन इसमें ऐसा नहीं है। तो यहाँ आप देखिएगा कि द Higher Oxidation state, जो हाईएस्ट Oxidation state है, the highest, highest oxidation state in first transition series, first transition series, transition series इसमें कौन है, एम एन का है, एम एन का कितना है प्लस सेवन, जबकि highest oxidation second transition series, second transition series इसमें किसका है आर यू, आर यू का क्या है कितना है प्लस एट है। और वैसे ही highest oxidation third transition series, third transition series मतलब फाइव डी सीरीज में वो किसका है, ऑस्मियम ओ एस का है, ओ एस का है, वो है प्लस एट, ठीक है। तो ये बातें आप ध्यान में रखिएगा। और एक स्टेबिलिटी की बात आप कीजिएगा तो चलिए इसको हम हटाते हैं, इसमें हमको मेनली एम्फेसिस करना है three D C first transition series का। तो जैसे आपको यहाँ हुआ कि यहाँ रिमेनिंग फाइव यानी शुरुआती इनिशियल फाइव एलिमेंट या मिडिल ऑफ सीरीज कहिए कि इसका electronic configuration पर बेस्ड है। कैसे, lower oxidation state equal to number of electron N S और Higher Oxidation state क्या होगा एंड रिमेनिंग Oxidation state क्या होगा, एस के साथ एक इलेक्ट्रॉन डी का जाएगा, फोर एस के साथ एक डी का गया तो प्लस थ्री, दो जाएगा तो प्लस फोर, तीन जाएगा तो plus five, drain plus five plus six ऐसे जाएगा। तो इस ढंग से। और हाईएस्ट किसके, जैसे बताए ना सर, दोनों को जोड़ लीजिएगा तो हाईएस्ट हो गया। तो ये यहाँ तक देखिए, यहाँ तक है, तो इसके बाद नहीं है। तो इसके अलावा और कुछ इसमें है नहीं बनाने के लिए, तो आप बना सकते हैं। तो चलिए इसको आप कॉपी कर लिए होइएगा, तो जैसे इसको मिटा देते हैं। हम्म।
कॉपी कर ली। चलिए अब जरा देखिए, so far as their stability is concerned, अब कहता है कि इस सब Oxidation state स्टेबिलिटी की बात करिए तो देखिए स्टेबिलिटी का मतलब क्या है, those configuration, those oxidation state after that it acquired more stable configuration, यानी उस Oxidation state के बाद उस एलिमेंट का electronic configuration यदि स्टेबल हो जाता है तो वो उसका वो Oxidation state मोर स्टेबल होगा। जैसे इससे प्लस थ्री तीनों इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा तो क्या होगा, थ्री डी जीरो और फोर एस जीरो हो गया। तो दैट्स वाई ये स्टेबल configuration कब होगा, जब डी में जीरो हो, डी में फाइव हो और डी में टेन हो, that oxidation state more stable होगा। तो क्या होगा, जीरो हो गया, दैट्स वाई ये Oxidation state सबसे स्टेबल है। टिटेनियम में सब निकल जाए, फोर एस टू निकल जाए एंड थ्री डी टू सब पूरे के पूरे निकल जाए तो प्लस फोर उसका सबसे ज़्यादा स्टेबल Oxidation state होता है। वैसे ही क्रोमियम का भी थ्री डी टू और थ्री डी थ्री सब निकल जाए यानी प्लस फाइव सबसे ज़्यादा स्टेबल Oxidation state वेनेडियम का, यानी स्कैंडियम का तो एक ही है तो ठीक है, टिटेनियम का कौन प्लस फोर और वेनेडियम का प्लस फाइव, क्रोमियम का प्लस वन और प्लस सिक्स, एक निकलेगा तो प्लस वन और सब निकल गया तो प्लस सिक्स, लेकिन इसका प्लस थ्री भी स्टेबल होता है। एम एन में कौन दो निकला तो plus two, three D five half filled हो गया और पूरा निकल गया तो प्लस सेवन यानी थ्री डी जीरो हो गया, तो हाफ फिल केवल एस निकला तो three D five half fill, तो दैट्स वाई ये Oxidation स्टेबल है, पूरे निकल गया तो थ्री डी जीरो हो गया, दैट्स वाई ये Oxidation स्टेबल है, ठीक है। इसमें ये निकला तो देखिए ये ऑक्सीडेशन और एक निकल गया, यानी इसमें क्या है three D, three D six यानी, अ, ये है, और इससे एक और निकल जाए तो ये क्या हो गया थ्री डी फाइव हो गया। तो ये दो Oxidation state इसका प्लस टू और प्लस थ्री, यहाँ भी इसका भी प्लस टू और प्लस थ्री होता है, अ, निकल का भी प्लस टू और प्लस थ्री और कॉपर का प्लस टू और जिंक का तो एक ही है। तो this is the most stable oxidation state इसका होता है। और ये electronic configuration पर मेनली इसमें तो यही है, पाँच तक का तो यही है, रिमेनिंग इसका ऑक्सीडे-, अ, electronic configuration पर था भी नहीं, तो स्टेबिलिटी मेनली उस पर डिपेंड नहीं करता है। स्टेबिलिटी केवल Oxidation state खुद पर डिपेंड नहीं करता है, है ना, इस पर भी डिपेंड करता है कि किसके साथ आप कंपाउंड बनाते हैं। किसी एलिमेंट का स्टेबिलिटी, एलिमेंट का Oxidation state का स्टेबिलिटी खुद पर डिपेंड नहीं करता है भाई साहब, आप किसके साथ बनाते हैं, जिसके साथ बनाते हैं उसके साथ आपका मैचिंग कैसा है, तो ये मेनली इस रिमेनिंग फाइव के एलिमेंट के साथ ज़्यादा डिपेंड करता है। ये मेनली पूरे Oxidation state पर बेस्ड हो जाता है, लेकिन इसके साथ स्टेबिलिटी देखना है, इसका भी प्लस टू प्लस थ्री, इसका भी प्लस टू प्लस थ्री, इसका इसका प्लस टू, तो इस बातों का आप ध्यान रखेंगे। यदि आप इसके Oxidation state को यदि आप स्टडी करते हैं तो आप देखते हैं कि differ in oxidation state, differ in oxidation state बाय यूनिटी, यानी एक Oxidation state दूसरे Oxidation state का डिफर कितने, एक का है। हम्म, जैसे वेनेडियम में देखिए सब में क्या है, एक का है। एक का क्यों है ऐसा? क्योंकि फोर एस के बाद डी का एक इलेक्ट्रॉन उसके साथ आया, फिर डी का दूसरा इलेक्ट्रॉन आया, डी का तीसरा इलेक्ट्रॉन, चौथा आया, तो यूनिटी का डिफर हो रहा है, ठीक है। जबकि एस और पी में जनरली पी में आप देखते थे कि वो दो का वेरी करता था, नहीं, जैसे आप ग्रुप थर्टीन में देखे हैं ना, plus one plus three, group fourteen में देखिए प्लस टू प्लस फोर है, तो वहाँ जो दो Oxidation state, लोअर और Higher Oxidation state होता था वो वेरी करता था कितना, दो का। यहाँ कितना का कर रहा है, एक का कर रहा है। क्यों कर रहा है आप देख लिए। तो चलिए ये Oxidation state, एक आप बात आप ध्यान रखें कि ये इसका स्टेबिलिटी जो है वो Oxidation state का जो, अ, स्टेबिलिटी है electronic configuration है, रिमेनिंग फाइव का नहीं है। तो यहाँ टिटेनियम निकल का ये प्लस थ्री नहीं, केवल plus two oxidation state stable होता है। तो चलिए कुछ बातें यहाँ लिख ले कि, कि पहली बात ये है कि d-block में, d-block Elements में क्या होता है, पार्टिसिपेट करता है, participation of both N S and N minus one D electron. हम्म, इसके कारण से ये क्या है, variable oxidation state, oxidation state show करता है, एक बात। दूसरी बात, प्लस टू और प्लस थ्री Oxidation state में ये मेनली ionic कंपाउंड बनाता है, ionic कंपाउंड बनाएगा। जो इसके प्लस टू प्लस थ्री है वो मेनली ionic कंपाउंड होगा, जबकि इन Higher Oxidation state ये covalent कंपाउंड बनाएगा, कोवैलेंट कंपाउंड बनाता है। किसके साथ? तो mainly more electronegative element, mainly Fluorine और Oxygen के साथ। हम्म, इस पर भी कुछ क्वेश्चन है जो हम लोग बात करेंगे। जैसे आप C R two O seven देखिए, यहाँ क्रोमियम का प्लस सी Oxidation state है, M N O four minus यहाँ देखिए, तो हाइयर ऑक्सीजन, और ये सब क्या है, ये सब कोवैलेंट कंपाउंड, कोवैलेंट कंपाउंड, यहाँ देखिए कोवैलेंट बॉन्ड बनाता है। तो ये बातें हो गई। फिर आप इसमें ध्यान में रखेंगे कि ये जो निकेल है चाहे आयरन है, ये निकेल हो चाहे आयरन है, एक विकट परिस्थिति में एक सर्टेन कंडीशन में ये क्या करता है, जीरो Oxidation state भी शो करता है। और वो कहाँ करता है आप जानते हैं, जीरो Oxidation state. अभी नॉर्मल नॉर्मल बातें की हम बातें कर रहे हैं, एकदम सिंपल सिंपल बातें की बातें कर रहे हैं। क्यों? बिल्कुल, कहाँ ये करता है, metal carbonyl compound N I C O four और F E C O five में यहाँ आप देखे होंगे। तो ये बातें हो गई। चलिए एक और क्या है कि ये आयनिक और covalent compounds आप देख लिए। इसके अलावा इसमें तो इसमें और बातें क्या है कि these oxidation state differ in unity from each other, each other एक का डिफरेंस है। एक चीज इसमें और देखें कि in extreme end of the series, शुरू में और अंत में जो Higher Oxidation state है, माने Oxidation state कम शो कर रहा है, शुरू में कम शो कर रहा है, देखिए स्कैंडियम टिटेनियम कम शो कर रहा है और एंड में भी कम शो कर रहा है, Oxidation state ही कम शो कर रहा है, ठीक है। तो एक चीज़ और, तो इस पर भी हम लोग बात कर लेते हैं, फिर लिखा देते हैं। क्या लिखे, the end, यानी ऐसे लिखिए the, the extreme, extreme end of series, series form lesser number of oxidation state, oxidation state either due to, एक कारण क्या है, शुरू में कम शो कर, ऑक्सीडेशन नंबर कम शो कर रहा है और बाद में भी कम शो कर रहा है, तो कारण क्या है, शुरू में इसलिए कम शो कर रहा है क्योंकि इस बेचारे के पास इलेक्ट्रॉन ही कम है। नहीं, four S two three D one, four S two three D two, भैया इलेक्ट्रॉन कम है तो लूज और गेन भी शेयर भी क्या करेगा, वो कम करेगा। जबकि बाद वाले में क्या है, बाद वाले में क्या है कि इलेक्ट्रॉन तो है लेकिन इलेक्ट्रॉन होने से नहीं होगा भाई। आपके पास खर्च करने के लिए दो बातें हों, आपके पॉकेट में पैसा हो तब खर्चा कीजिएगा, और दूसरा पैसा भी होगा लेकिन खर्चा करने का जज्बा नहीं होगा, नहीं तो आप क्या होगा, या खर्च करने का जगह आपको पता नहीं होगा। जगह का मतलब, अ, इच्छा है लेकिन लग रहा है कि ऐसे ऐसे जाते तो खर्च करते, तो दोनों के केस में आप खर्चा नहीं करने पाएंगे। यहाँ क्यों खर्चा नहीं कर, क्यों Oxidation state शो नहीं कर रहा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन ही कम है। तो पहला काम क्या है, अ, क्योंकि lesser number, lesser number of electron to lose या शेयर है, कहाँ, जैसे इसका एग्जाम्पल स्कैंडियम टिटेनियम में देखिए। और जबकि लास्ट वाले में Many number of d electron, बहुत सारा डी इलेक्ट्रॉन है, बट, बट इसमें d orbital, incomplete d orbital, यानी डी ऑर्बिटल्स का जो अवेलेबल एम्प्टी स्पेस कम है, नहीं, ताकि उससे वो दूसरे किसी इलेक्ट्रॉन से शेयर कर सके। ठीक है सर, क्या है इसमें पहला कारण तो आप समझ गए, दूसरा तो इसमें बहुत सारे इलेक्ट्रॉन हैं लेकिन इलेक्ट्रॉन होने से काम नहीं चल रहा है, है ना, कि इसमें जो अवेलेबल ऑर्बिटल है but fewer d orbital, d orbital available, available for other electron. लेकिन भाई साहब इसमें है क्या कि जैसे इसमें आप देखिए फोर, अ, आप निकेल में ही देखिए कि फोर एस टू तो फोर एस हो गया, और डी में कितना है, एक दो तीन चार, देखिए डी में एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ, देखिए तो क्या है इसमें, देखिए मैं दूसरे किसी के साथ शेयर करने वाला ऑर्बिटल का संख्या बहुत कम है, नहीं इस सब में क्या था, खाली ऑर्बिटल, इनकम्प्लीट डी ऑर्बिटल है, लूज भी करता है किसी से, उसमें जगह भी देता है, नहीं अपना भी लूज कर देता है, दूसरे को बुला भी लेता है, भाई मेरे पास जगह है बैठ जाओ बगल में। यहाँ कहाँ है, ये सब में है, शुरू वाले में इलेक्ट्रॉन ही कम है, बीच वाले में दोनों पॉसिबिलिटी है। यहाँ क्या है, यहाँ क्या है कि भैया इतना ना इलेक्ट्रॉन है कि जगह कम पड़ जा रहा है, इसलिए जनरली ये क्या करता है, कम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, अ, कम Oxidation state शो करता है। एक और बात है इसमें सर, एक ये कारण है, और दूसरा इसमें और भी कारण है कि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज, इसमें इधर से आप बढ़ेंगे तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ जाता है। इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ने से एस का इलेक्ट्रॉन तो बड़ी आसानी से निकल जाता है, लेकिन डी इलेक्ट्रॉन के निकलने की बात होता है, ठीक है, तो उस समय न्यूक्लियस कहता है तू कहाँ जा रहा है, हम्म, तो एंड तो उस कारण से भी वो उसके इलेक्ट्रॉन्स क्या इजीली नहीं निकल पाता है। तो high, high effective nuclear charge, nuclear charge. और ये एग्जाम्पल आप कहाँ देखेंगे, यही एफ ई सी ओ या एन आई, ये सब। तो ये आप कारण जान लिए कि शुरू वाले में का Oxidation state कम है, क्यों? क्योंकि कम इलेक्ट्रॉन ही है, और बाद वाले में कम Oxidation state इसलिए है क्योंकि इस समय इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज के कारण इलेक्ट्रॉन इसलिए आसानी से नहीं निकल पाता है। और दूसरा कह सकते हैं कि इसमें जो, अ, डी ऑर्बिटल्स अवेलेबल होना चाहिए किसी दूसरे इलेक्ट्रॉन्स को उसमें, अ, इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करने के लिए, बॉन्ड बनाने के लिए, कोवैलेंट बॉन्ड बनाने के लिए या कोई भी बॉन्ड बनाने के लिए, वो अवेलेबिलिटी यहाँ कम है। दैट्स वाई ये shows lower number, lower number नहीं, फ्यूअर Oxidation state. तो आप बात समझ गए। तो इसके अलावा इसमें और नॉर्मल बातें, अ, तो, अ, नहीं हैं, और जो भी हैं सो कुछ बड़ी-बड़ी बातें हैं। बड़ी-बड़ी बातें क्या है कि इस Higher Oxidation state का ट्रेंड्स क्या होगा, ये स्टेबिलिटी जो है प्लस वन का प्लस टू का, जैसे कॉपर का ही प्लस वन प्लस टू का स्टेबिलिटी कहाँ ज़्यादा होता है कहाँ कम होता है। और सब भी बात है कि Higher Oxidation state की स्टेबिलिटी, Higher Oxidation state की ability left to right period हो जाएंगे तो क्या होगा, ऊपर से जाएंगे तो लोअर Oxidation state के, तो ये सब trends, trends of Oxidation state का, अ, हम डिस्कशन दूसरे लेक्चर में करेंगे, वरना ये, अ, वीडियो लंबा हो जाएगा और लंबा होने पर आप लोग जानते ही आप थक जाते हैं, तो आपके थकावट का ध्यान में रखते हुए हम trends of stability of Higher Oxidation state को नेक्स्ट लेक्चर में बताएंगे। तो चलिए आज की मुलाकात को यहीं समाप्त करते हैं। वंदे मातरम। और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसी बात को, इसी Oxidation state को आगे बढ़ाएंगे और वहाँ कुछ पिकुलियर पिकुलियर बातें करेंगे जो आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जनरली आता है। क्योंकि आज का जो क्लास था वो बिल्कुल नॉर्मल था, सिंपल था, कॉन्सेप्चुअल था। नेक्स्ट इस पर बेस्ट क्वेश्चन और कुछ एक्स्ट्रा बातों का हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए, वंदे मातरम।